Hello guys, welcome back to my channel drama series. Episode one तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि ली जेंग चोरी छुपे किसी के घर जाता है और साउसी भी उसका पीछा करते करते उसी घर में चली जाती है। तो ली जेंग साउसी को देख लेता है और साउसी से पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? क्या तुम मुझे फॉलो कर रही हो? तो साउसी बहाना बनाकर वहाँ से जाने लगती है कि तभी वहाँ पर पुलिस आ जाते हैं और उन दोनों को अरेस्ट कर लेते हैं। आगे उस घर के ओनर को कॉल करके बुलाया जाता है और उस घर का ओनर कोई और नहीं, साउसी के पापा होते हैं। तो साउसी के पापा और मम्मी अपने बच्चों को इस तरह देखकर हैरान होते हैं। तो साउसी की मम्मी साउसी के पापा को कहती है, जाके पहले इस मैटर को सॉल्व करो और हम लोग घर जाकर बात करेंगे। तो साउसी के पापा इस मैटर को रफा दफा कर देते हैं और उन लोगों को लेकर घर चले जाते हैं। तो ली जेंग उन लोगों से माफ़ी मांगता है और कहता है, मेरी वजह से आप लोगों को प्रॉब्लम हुई, उसके लिए सॉरी। और ली जेंग माफ़ी मांगकर वहां से चला जाता है। तो साउसी अपने पापा से पूछती है, ये सब क्या है? तो साउसी के पापा साउसी को बताते हैं कि वो घर ली जेंग के दादाजी का है। ली जेंग के पेरेंट्स कार एक्सीडेंट से पहले यहीं पर रहते थे, लेकिन कार एक्सीडेंट के बाद ली जेंग अकेला पड़ गया था। तो ली जेंग के अंकल ने ली जेंग को जापान ले गए थे और उसके अंकल ने मुझसे कहा था कि इस घर को बेच देने के लिए या तो इस घर को भाड़े पर लगा देने को कहा था ताकि वो ली जेंग का खर्चा उठा सके। पर मैंने ना ही इस घर को बेचा और ना ही इसे भाड़ा पर लगाया। मैं ऐसा कैसे कर सकता था? इस घर में ली जेंग के पेरेंट्स की यादें जुड़ी हुई है। तो साउसी की माँ साउसी को बताती है, तुम्हारे पापा नहीं चाहते थे कि वो अपने दोस्त की यादों को इस तरह बेचे या उन्हें रेंट पर लगाए, इसलिए उन्होंने लीजेंग के अंकल को हर महीने रेंट दिया ताकि लीजेंग के पढ़ाई का खर्चा चल सके। और लीजेंग के अंकल को ये बात पता भी लगने नहीं दी कि उन्होंने ही लीजेंग का खर्चा उठाया। तो साउसी ये सुनकर हैरान होती है कि उसके पापा ने इतना अच्छा काम किया है। तो साउसी के पेरेंट्स साउसी को ली जेंग से अच्छे से बात करने को कहते हैं और उसकी केयर करने को कहते हैं। तो साउसी कहती है ठीक है, और ये सब ली जेंग सुन लेता है। तो बेचारा शॉक्ड हो जाता है कि उसकी पढ़ाई का सारा खर्चा साउसी के पापा ने उठाया था। आगे ली जेंग अपने रूम में जाता है और अपनी यादों को याद करता है। जब ली जेंग के पेरेंट्स मरे थे तो सब उसे दया की नज़र से देखते थे, जो ली जेंग को बिल्कुल पसंद नहीं था। तो ली जेंग के अंकल कहते हैं, अगर तुम यहाँ पर नहीं रहना चाहते तो मैं तुम्हें जापान ले जाऊंगा। तो ली जेंग कहता है, हाँ मुझे जापान जाना है, मुझे यहाँ नहीं रहना क्योंकि यहाँ पर सब मुझे दया की नज़र से देखते हैं, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और इसी वजह से ली जेंग जापान चला जाता है अपनी यादों को यहाँ पर छोड़कर। आगे साउसी ली जेंग के रूम में आती है और उसे उसके घर का चाबी देती है और कहती है, अब तुम अपने घर कभी भी जा सकते हो, तुम्हें दीवार फांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ली जेंग को भी साउसी पर बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसे लगता है कि साउसी उसे दया की नज़र से देख रही है। तो ली जेंग साउसी पर भड़क जाता है और उसके मुंह पर ही दरवाज़ा बंद कर देता है।
तो साउसी को ली जेंग पर बहुत गुस्सा आता है कि उसने उसके मुंह पर दोबारा दरवाज़ा बंद कर दिया। तो साउसी जोर से दरवाज़ा पीटने लगती है। तो ली जेंग गुस्से से दरवाज़ा खोलता है और साउसी को डरा डराता धमकाता है और कहता है, मुझे तुम्हारी दया नहीं चाहिए, इसलिए मेरी फिक्र करना बंद करो। और ली जेंग फिर से उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद ही करने वाला होता है कि साउसी दरवाजे को रोक लेती है और ली जेंग के पास जाती है और कहती है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम पर दया कर रही हूँ? आखिरकार तुम होते ही कौन हो जो मैं तुम पर दया करूँ? और साउसी ली जेंग को मारकर उसे सबक सिखाती है और कहती है, जब तक तुम मेरे घर पर हो तुम्हें मेरी बात माननी होगी। अगर आइंदा से तुमने मेरे मुंह पर दरवाज़ा बंद किया तो आज का सबक याद रखना, समझे? और साउसी ली जेंग को सबक सिखाकर अपने रूम चली जाती है। आगे साउसी जब ठंडे दिमाग से सोचती है कि आखिरकार उसने ली जेंग के साथ क्या किया तो उसे बहुत ही बुरा लगता है और वो सोचती है कि ली जेंग उसके बारे में क्या सोच रहा होगा, जिसे वो पसंद करती है उसके साथ उसने ऐसा किया। इधर ली जेंग बहुत खुश होता है क्योंकि पहली बार किसी इंसान ने उसे दया की नज़र से नहीं देखा, वो जैसा है उसे वैसे ही ट्रीट किया। आगे साउसी ली जेंग से माफ़ी मांगने के लिए उसके रूम के पास जाती है और वो ली जेंग के सामने माफ़ी नहीं मांग पाती, उल्टा उसे और डांट देती है और उसे धमकी भी देती है कि अगर उसने आज की बात पापा को बताई तो वो उसका जीना हराम कर देगी। तो ली जेंग कहता है, तुम टेंशन मत लो, मैं ये बात तुम्हारे पापा को नहीं बताऊंगा। तो साउसी कहती है, यही तुम्हारे लिए अच्छा होगा, चलो पापा तुम्हें खाने पर बुला रहे हैं। और ये कहकर साउसी जाने लगती है। तो ली जेंग साउसी से पूछता है, क्या तुम कल फ्री हो, क्या तुम मेरे साथ कहीं चलोगी? तो साउसी ये सुनकर हैरान होती है। वेल नेक्स्ट मॉर्निंग ली जेंग अपना कैमरा ठीक करवाने के लिए दुकान पर जाता है। तो वो दुकान वाली कहती है, आप कुछ घंटे बाद आइए, आपको आपका कैमरा मिल जाएगा। तो ली जेंग कहता है, ठीक है, और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। तो साउसी ली जेंग से पूछती है, तुम मुझे यहाँ पर लेकर क्यों आए, क्या तुम मेरा इस्तेमाल तो नहीं कर रहे? तो ली जेंग कहता है, मैं यहाँ पर नया हूँ इसलिए मुझे नहीं पता कि कौन सा शॉप किधर है, समझी? चलो मैं तुम्हें इसके बदले ट्रीट देता हूँ। आगे ली जेंग साउसी को महंगे रेस्टोरेंट में लेकर जाता है। तो साउसी ली जेंग को कहती है, हम इतने महंगे रेस्टोरेंट में क्यों आए हैं, चलो कोई सस्ता रेस्टोरेंट चलते हैं। तो ली जेंग कहता है, क्या मैं अपने दोस्त को इस रेस्टोरेंट में खाना भी नहीं खिला सकता? तो साउसी ये सुनकर हैरान होती है और कहती है, हम दोस्त कब बने, तुम तो मुझसे नफरत करते हो ना। तो ली जेंग कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे बस उन लोगों से नफरत है जो मुझे देखकर दया दिखाते हैं, लेकिन तुम वैसी नहीं हो, तुम उन लोगों से डिफरेंट हो, तुमने मुझ पर दया नहीं दिखाई, तुमने मेरे साथ वैसा ही बिहेव किया जैसा लोग नॉर्मल लोगों के साथ करते हैं, इसलिए तुम मेरी दोस्त हुई, इसलिए बकवास बंद करो और खाना ऑर्डर करो। तो साउसी ये सुनकर खुश हो जाती है और खाना ऑर्डर करने लगती है। आगे वो लोग खाना खाकर निकलते हैं तो साउसी ली जेंग को कहती है, अभी हमारे पास दो घंटे हैं, क्योंकि दो घंटे बाद ही तुम्हें तुम्हारा कैमरा मिलेगा, चलो कहीं घूमने चलते हैं। तो ली जेंग कहता है, क्या तुम्हें कोई अच्छी जगह पता है? तो साउसी कहती है, हाँ चलो मैं तुम्हें वहाँ लेकर चलती हूँ। कि तभी उधर से साउसी के सामने माई आ जाती है और उसकी गैंग। तो साउसी उसे देखकर वहाँ से जाने लगती है, पर ली जेंग उसे रोक लेता है। तो माई साउसी को कहती है, उस दिन तुमने हमारी बैंड बजाई थी ना, आज हमारी बारी, आज तुम्हें कौन बचाएगा? तो ली जेंग साउसी से पूछता है, ये कौन है? तो साउसी कहती है, कोई नहीं, चलो यहाँ से। क्योंकि साउसी नहीं चाहती कि वो ली जेंग के सामने उन सबको मारे। अगर उसने ली जेंग के सामने उन सबको मारा तो ली जेंग उसके बारे में क्या सोचेगा? तो माई और उसकी टीम साउसी को वहाँ से जाने नहीं देते। तो ली जेंग उन सभी को सबक सिखाता है और उन्हें मार मार कर उनका कचुम्मड़ बनाकर साउसी को लेकर वहाँ से भाग जाता है। तो वो बदमाश भी उन लोगों के पीछे भागते हैं, पर ली जेंग और साउसी उन्हें चकमा देकर वहाँ से भाग जाते हैं। आगे साउसी ली जेंग से पूछती है, तुम्हें फाइट करना आता है? तो ली जेंग कहता है, मुझे फाइट करनी नहीं आती, मैंने तो सब तुमसे ही सीखा है और तुम्हारा ही टेक्निक उन पर यूज़ किया। तो साउसी ये सुनकर हैरान हो जाती है कि तभी ली जेंग साउसी को कहता है, तुम्हारे जूते में गोबर लगा हुआ है। तो साउसी ये देखकर शॉक्ड हो जाती है और उसे साफ करने की कोशिश करती है। तो ली जेंग साउसी का खूब मजाक उड़ाता है और उस पर खूब हंसता है। तो साउसी को ली जेंग की बातों का बिल्कुल बुरा नहीं लगता, उल्टा उसे बहुत खुशी होती है ली जेंग को ऐसे देखकर। वेल अगले दिन साउसी स्कूल जाती है तो उसकी क्लास टीचर साउसी से पूछती है, तुमने अपना होमवर्क बनाया? तो साउसी बहुत ही गर्व से बोलती है कि हाँ, मैंने होमवर्क बना लिया, जैसे कि उसने ही बनाया हो। तो टीचर ये देखकर पूरी तरह हैरान होती है कि साउसी ने अपना होमवर्क कैसे कंप्लीट कर लिया, वो भी इतना सही सही। आगे साउसी सोचती है, अगर ली जेंग उसका होमवर्क इसी तरह बनाते रहे तो उसके लिए कितना अच्छा होगा। और यही सोचते सोचते साउसी सो जाती है। इधर ली जेंग अपना टेस्ट पंद्रह मिनट में ही ख़त्म कर देता है। तो टीचर को भी आश्चर्य होता है कि ली जेंग ने इतनी जल्दी अपना टेस्ट कैसे कंप्लीट कर लिया। आगे ली जेंग साउसी से मिलने उसके क्लास जाता है, क्योंकि साउसी अपना लंच घर पर ही भूल जाती है। तो साउसी की माँ ली जेंग को साउसी का लंच देती है ताकि वो उसे दे सके, और ली जेंग साउसी को उसका लंच देकर वहाँ से चला जाता है। तो सारे बच्चे साउसी से पूछने लगते हैं कि ये बंदा कौन है। तो साउसी उन्हें कोई जवाब नहीं देती और दौड़कर लीजेंग के पास जाती है और लीजेंग से पूछती है कि तुम्हारा टेस्ट कैसा गया, क्या तुम्हें एडमिशन मिल गया? तो लीजेंग कहता है, हाँ मेरा टेस्ट अच्छा गया और मुझे एडमिशन भी मिल गया। तो साउसी लीजेंग को कहती है, फाइनली तुम मेरे क्लासमेट बन ही गए, और हाँ अगर तुम्हें कोई स्कूल में परेशान करता है तो आकर मुझे बताना, ठीक है, मैं उसकी वाट लगा दूंगी। तो लीजेंग कहता है, हाँ मैं जानता हूँ कि तुम इस स्कूल में बहुत ही पॉपुलर हो, सब तुम्हें ब्रो कहकर बुलाते हैं। तो साउसी ये सुनकर थोड़ा अजीब फील करती है और कहती है, स्कूल में मुझे ऐसे ही लोग ब्रो बुलाते हैं। कि तभी ऊपर से वहाँ पर फ्लावर्स गिरने लगते हैं। तो साउसी उन फ्लावर्स को देखकर उसी में खो जाती है कि तभी एक फ्लावर उसके बालों में फंस जाता है। तो लीजेंग उस फ्लावर को उसके बालों से निकालता है। तो साउसी को लगता है कि लीजेंग उसे किस करने वाला है, पर होता इसका उल्टा ही है और लीजेंग उसके बालों से फूल निकाल कर वहाँ से चला जाता है।
आगे दोनों को अजीब महसूस होता है और उन दोनों के दिल में कुछ कुछ होने लगता है। आगे साउसी क्लास जाती है और उसके और लीजेंग के साथ हुए हसीन पलों को डायरी में लिखती है। नेक्स्ट डे साउसी अपने रूम जा रही होती है कि तभी उसकी नज़र लीजेंग पर पड़ती है, जो स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा होता है। तो साउसी उसे देख ही रही होती है कि तभी लीजेंग उसे देख लेता है। तो साउसी वहाँ से जाने लगती है। तो लीजेंग कहता है, तुम्हें क्या हुआ, तुम कहाँ जा रही हो? तो साउसी रुक जाती है और लीजेंग के ड्रेस को देखकर बहुत खुश होती है और कहती है, तुम्हें ग्रुप ए में एडमिशन मिला है, ग्रुप ए का ड्रेस तो बहुत ही अच्छा होता है, मुझे ग्रुप ए का ड्रेस बहुत ही पसंद है, क्या तुम्हें तुम्हारा ड्रेस पसंद है? तो लीजेंग कहता है, हाँ मुझे भी पसंद है। तो साउसी कहती है, तुम्हारा बैच कहाँ है, तुमने उसे क्यों नहीं लगाया? तो लीजेंग कहता है, क्या उसे लगाना जरूरी है? तो साउसी कहती है, हाँ उसे लगाना जरूरी है, उसे लगाकर ही तो तुम एक ग्रुप के बच्चे लगोगे। तो लीजेंग कहता है, मुझे लगाना नहीं आता। तो साउसी कहती है, लाओ मैं ही लगा देती हूँ। और साउसी लीजेंग को वो बैच लगाने लगती है। वेल, आपको यहाँ इनका क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। आगे वो लोग स्कूल जाने लगते हैं तो साउसी की माँ साउसी को कहती है, लीजेंग का ख्याल रखना, समझी, और लीजेंग को पूरा स्कूल भी दिखाना और अपने दोस्तों से भी मिलवाना, समझी? तो साउसी कहती है, ठीक है। आगे साउसी जाने लगती है तो लीजेंग साउसी के कपड़े को देखकर कहता है, यह स्कर्ट में ज्यादा सुंदर लगती है। आगे वो लोग स्कूल जा रहे होते हैं तो साउसी आगे आगे चलती है और लीजेंग उसके पीछे पीछे। तो साउसी को बहुत ही अच्छा लगता है कि वो लीजेंग के साथ स्कूल जा रही है। आगे वो लोग स्कूल पहुंचते हैं तो स्कूल के सारे बच्चे साउसी और लीजेंग को एक साथ देखकर गॉसिप करने लगते हैं कि ग्रेड ए का बच्चा ग्रेड सी के बच्चे के साथ क्या कर रहा है, इन दोनों का तो कॉम्बिनेशन बिल्कुल फिट नहीं बैठता। तो साउसी ये सुन लेती है तो उसे बुरा लगता है और वो लीजेंग के साथ चलना छोड़ देती है। तो लीजेंग साउसी से पूछता है, तुम्हें क्या हुआ? तो साउसी कहती है, तुम ग्रेड ए के बच्चे हो, तुम्हें मेरे साथ नहीं चलना चाहिए, लोग हमारे बारे में गॉसिप बनाएंगे। तो लीजेंग कहता है, मुझे लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम मेरी दोस्त हो और मैं अपने दोस्त के साथ जा रहा हूँ, इसमें कोई शर्म करने वाली बात नहीं है, समझी? तो साउसी लीजेंग के मुंह से ऐसी बातें सुनकर इम्प्रेस होती है और उसके साथ फिर से चलने लगती है। आगे साउसी अपना क्लास स्किप करके लीजेंग के क्लास के बाहर खड़ी होकर सिर्फ लीजेंग को ही देखती है और लीजेंग अपने क्लास का सबसे अच्छा स्टूडेंट होता है और बहुत ही इंटेलिजेंट भी, और सारे टीचर लीजेंग की बहुत तारीफ भी करते हैं। तो साउसी हर दिन अपना क्लास स्किप करके चोरी छुपे लीजेंग के क्लास जाती है और उसे दूर से ही देखती है। वेल, आगे वो लोग घर में डिनर कर रहे होते हैं तो साउसी सबको कहती है कि आज से हम लोग खाने में जूठा चॉपस्टिक नहीं डालेंगे, उसके लिए अलग से एक चॉपस्टिक यूज करेंगे। तो उसके पापा ये सुनकर हैरान होते हैं, पर लीजेंग ये सब देखकर बहुत खुश होता है। आगे साउसी सोने जा रही होती है तो लीजेंग साउसी को thanks कहता है और कहता है, अगर तुम्हें पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम हो तो तुम मुझसे पूछ सकती हो, क्योंकि अब से मैं तुम्हें पढ़ाने वाला हूँ। तो साउसी ये सुनकर हैरान होती है और कहती है, तुम मुझे क्यों पढ़ाओगे? तो लीजेंग कहता है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी दोस्त तीन सब्जेक्ट में सिर्फ हंड्रेड मार्क्स ही लाए, इसलिए अब से मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा।
और ये कहकर ली जेंग वहाँ से चला जाता है। तो साउसी बहुत ही खुश होती है कि ली जेंग उसे पढ़ाएगा, इसी तरह वो ली जेंग के करीब रह पाएगी। आगे इसी तरह समय बीतता जाता है और वो लोग साथ में स्कूल जाते हैं और साथ में टाइम बिताते हैं। और साउसी जब रनिंग करने जाती है तो ली जेंग उसे चीयर अप करने आता है। तो साउसी ये सब देखकर बहुत खुश होती है और उसके मन में ली जेंग के लिए और प्यार बढ़ता जाता है। आगे वो लोग स्कूल से घर जा रहे होते हैं तो साउसी की नज़र ली जेंग पर ही होती है और इसी चक्कर में उसका एक्सीडेंट होते होते बच जाता है, क्योंकि सही टाइम पर ली जेंग आकर उसे बचा लेता है और साउसी को डांटता है और कहता है तुम्हारा ध्यान किधर था, अभी तुम्हारा एक्सीडेंट होते होते बचा है, इसलिए अब से तुम मेरे पीछे चलोगी, मैं तुम्हारे आगे चलूंगा, समझी। और ली जेंग साउसी के आगे चलने लगता है तो साउसी ये देखकर बहुत खुश होती है और साउसी ली जेंग के पीछे चलने लगती है। आगे ली जेंग साउसी को पढ़ाने लगता है पर साउसी के दिमाग में कुछ घुसता ही नहीं, उसके दिमाग में पूरा भूसा भरा हुआ होता है। तो ली जेंग ये देखकर परेशान हो जाता है पर वो हार नहीं मानता और साउसी को कहता है क्यों ना चलो हम एक बैट लगाते हैं, अगर तुम टॉप हंड्रेड में आ गई तो मैं तुम्हें मूवी दिखाने ले जाऊंगा। तो साउसी इस बात को मजाक में उड़ा देती है और कहती है इस जन्म में तो ना हो पाएगा, मैं और टॉप हंड्रेड में बिल्कुल नहीं, ये तो कभी ना हो पाएगा। तो लीजेंग कहता है तुम अपने आप को इतना हल्के में क्यों लेती हो, एक बार खुद को चांस देकर तो देखो, तुम जरूर कर पाओगी। तो साउसी कहती है तुम्हें इतना भरोसा है मुझ पर कि मैं कर पाऊंगी। तो लीजेंग कहता है मुझे अपने टीचिंग स्किल पर पूरा भरोसा है कि तुम कर पाओगी। तो साउसी कहती है ठीक है, मैं तुम्हें टॉप हंड्रेड में आकर दिखाऊंगी, उसके बाद तुम अपना प्रॉमिस भूल मत जाना, तुम्हें मुझे फोर डी मूवी दिखानी पड़ेगी। तो लीजेंग कहता है ठीक है। आगे वो लोग स्कूल से आ रहे होते हैं कि तभी बारिश स्टार्ट हो जाती है, तो वो लोग बारिश से बचने के लिए टेली बूथ पर जाकर खड़े हो जाते हैं और यहाँ पर दोनों साथ में टाइम स्पेंड करते हैं। अगले दिन साउसी की माँ साउसी और अपने ननद के साथ फ्यूचर बताने वाली के पास जाते हैं। तो साउसी की माँ साउसी को अपने साथ इसलिए ले जाती है ताकि फ्यूचर बताने वाली उसे कुछ ताबीज़ दे ताकि उसका पढ़ाई में मन लगे। आगे साउसी की माँ उस लेडी को कहती है ये मेरी ननद है, ये अभी तक सिंगल है, प्लीज़ कोई उपाय बताइए जिससे ये मिंगल हो जाए। तो वो लेडी उसके हाथ में एक रेड कलर का धागा बांध देती है और कहती है अब तुम्हें बहुत जल्द तुम्हारा साथी मिल जाएगा। कि तभी उधर से एक बंदा आता है और वो फ्यूचर बताने वाली को कहता है आपने मुझे ये रेड धागा दिया था ताकि मुझे मेरा लाइफ पार्टनर मिल जाए, लेकिन मुझे अभी तक मेरा लाइफ पार्टनर नहीं मिला, क्या आप मुझे ठग रही थी? कि तभी साउसी की माँ की ननद उस लड़के को देखती है और उस लड़के को देखते ही उस पर फिदा हो जाती है और दोनों का टाका भिड़ जाता है और दोनों लवर्स बन जाते हैं। तो साउसी ये चमत्कार देखकर पूरी तरह हैरान होती है और वो फ्यूचर बताने वाली लेडी को कहती है मुझे भी ये रेड धागा चाहिए ताकि मैं अपने प्यार को पा सकूं। तो वो लेडी उसे भी वो रेड वाला धागा दे देती है। आगे साउसी और साउसी की माँ घर जा रहे होते हैं तो साउसी की माँ साउसी को कहती है इस रेड धागे को किसी को मत दिखाना, समझी, खासकर अपने पापा को। अगर तुम्हारे पापा को पता चल गया कि मैंने उन्हें इसी तरह पटाया था तो मेरे सारे किए कराए पर पानी फिर जाएगा, इसलिए तुम्हें इस धागे को छुपा कर रखना होगा, समझी।
तो साउसी एक बैंड से उस धागे को छुपा लेती है और कहती है, आई प्रॉमिस मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी। आगे साउसी उस रेड धागे को देख रही होती है और उसे देखते देखते सपना देखने लगती है कि ली जैंग उसके प्यार में पड़ चुका है और उसे किस कर रहा है। तो साउसी ये सपना देखकर बहुत खुश होती है। आगे पिंक साउसी से पूछती है, तुम्हें क्या हुआ है, तुम इतनी खोई खोई हुई क्यों हो, क्या तुम्हें प्यार हो गया है? मुझे बताओ तुम्हें किससे प्यार हुआ है, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी। तो साउसी पिंक को नहीं बताती क्योंकि उसे पता होता है कि अगर पिंक को ये बात पता चल गई तो वो पूरे स्कूल में ढिंढोरा पीट देगी। तो साउसी पिंक को कुछ भी नहीं बताती और बात को टाल देती है और कहती है, मुझे किससे प्यार होगा, तुम्हें लगता है कि कोई लड़का मुझसे प्यार करेगा? कि तभी एक लड़की साउसी को अपने पास बुलाती है और उसे लेकर छत पर जाती है और वो लड़की साउसी से अपने प्यार का इजहार कर देती है। तो बेचारी साउसी ये देखकर शॉक्ड हो जाती है कि जिसके लिए उसने रेड धागा पहना था उसने उसे प्रपोज नहीं किया, बल्कि एक लड़की ने ही उसे प्रपोज कर दिया। तो साउसी बेचारी ये सोच सोच कर क्लास जा रही होती है कि तभी उधर से पिंग आती है और साउसी को बताती है कि कोई उसे तंग कर रहा है। तो साउसी क्लास जाती है और पिंग से पूछती है, क्या तुम्हें दाओमिंग तंग कर रहा है? अभी रुको मैं इसे सबक सिखाती हूँ। कि तभी दाओमिंग साउसी की डायरी पढ़ता है, वो भी सबके सामने। तो साउसी जैसे ही ये सब सुनती है तो वो शॉक्ड हो जाती है और वो शर्म के मारे रोने भी लगती है। और यहीं पर एपिसोड 2 खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।